हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम श्रेयांश है और आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही बढ़िया टॉपिक पे इंटरेक्शन कराऊँगा। वो ये है कि क्या हम लोग सिर्फ सुबह ही पेड़ के नीचे सो सकते हैं, क्या हमें रात को इसके नीचे नहीं सोना चाहिए? क्या ये सच है या ये एक Myth है, उसके बारे में समझेंगे, लेकिन थोड़ा सा साइंस को समझ के पढ़ के। एक छोटा बच्चा है यहाँ पर जो दिन के समय अगर यहाँ रहेगा तो खुश रहेगा, लेकिन यहाँ आएगा तो वो सफोकेट हो जाएगा, he might face some problems, he might die. ऐसा सच है क्या? Let's study. अब इसको पढ़ने समझने के लिए हमें कॉन्सेप्ट्स की क्या-क्या जानकारी होनी चाहिए ये समझो। अगर हम ये कहते हैं सुबह के टाइम पे जब सन अपने बढ़िया पीक पे हो, लाइट दे रहा हो, तो ऑक्सीजन लिबरेट हो रहा है प्लांट के बॉडी से, रात में हो रहा है carbon dioxide का लिबरेशन। अगर ये होता है तो ये किस प्रोसेस के थ्रू होता है पहले वो समझना पड़ेगा। और ये प्रोसेस सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स में होता है क्या, एनिमल में होता है क्या, कि कुछ प्लांट्स में होते हैं कुछ एनिमल्स में होते हैं, इसकी क्या पूरी की पूरी कहानी है ये अपने को पढ़नी समझनी पड़ेगी। ये मैं आपको पूरा समझाऊं और आपको ये बताऊं कि क्या हमको रात में पेड़ों के नीचे सोना चाहिए कि नहीं सोना चाहिए, उसके लिए सिर्फ यहां से काम नहीं चलेगा, हमको थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। चलो आ जाओ, आ जाओ बच्चों, आपको पहले ये बताऊं समझाऊं कि प्लांट के बॉडी में जो दो प्रोसेस होते हैं इनकी इंपॉर्टेंस क्या है, और इनमें से एक प्रोसेस हमारे बॉडी में नहीं होता, वो भी समझेंगे। देखो, एक प्लांट के बॉडी में दो प्रोसेस होते हैं, एक होता है photosynthesis, एक होता है सेलुलर respiration. ह्यूमंस, एनिमल्स के बॉडी में ये वाला प्रोसेस सेलुलर respiration होता है, ये नहीं होता। क्यों? क्योंकि रेस्पिरे-, क्योंकि photosynthesis होने के लिए हमको क्लोरोप्लास्ट चाहिए, क्लोरोफिल चाहिए। क्लोरोप्लास्ट हमारे बॉडी में रहेगा तो हम भी हरे भरे हो जाएँगे। हरे भरे कबाब थोड़ी ना है हम लोग, क्योंकि हमारे पास ये नहीं है। तो ये प्रो-, ये जो आपका प्लास्टिड है which is called as chloroplast, ये प्लांट के बॉडी में होता है, एनिमल बॉडी में नहीं होता। इसीलिए प्लांट्स खुद का खाना बना सकते हैं इन द एंटायर प्लैनेट। अगर खाना नेचुरली कहीं बनता है तो वो बनता है क्लोरोप्लास्ट में, इन द लीव्स। कैसे? सन की लाइट इस पर पड़ती है, carbon dioxide जो एटमॉस्फेयर से ले लेता है प्लांट, वाटर जो रूट्स के हेल्प से ले लेता है जो कि होता है सॉइल के पास। तो ये तीन component CO2, water and UV rays from sunlight enter the chloroplast. वहाँ पर तीनों मिलकर खिचड़ी पकाते हैं, खाना बनाते हैं। दैट खाना is called as glucose. C six H twelve O six is called as glucose.
plus water. अब यही ग्लूकोज जो है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाएगा और साथ ही साथ ऑक्सीजन की भी एंट्री होगी, ये दोनों मिलेंगे, एक लंबा सा चेन ऑफ रिएक्शन होगा, that is called as cellular respiration. उसके एंड पे CO2 का लिबरेशन होगा और वाटर का लिबरेशन होगा। तो अभी अगर आप लोग देखो बहुत ध्यान से, यहां पर ऑब्जर्वेशन होनी चाहिए टॉप नॉच। Photosynthesis का जो रिएजेंट था वही सेलुलर respiration का प्रोडक्ट है, सेलुलर respiration का जो रिएजेंट था photosynthesis का वही प्रोडक्ट है। दोनों के दोनों अपने प्रोडक्ट, एक का प्रोडक्ट किसी और का रिएक्शन करवाता है, रिएजेंट है उसका, और किसी और का प्रोडक्ट किसी और का रिएजेंट है। अब ये मैंने क्यों समझाया है आप सभी को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनो। जब हम डे एंड नाइट की बात करते हैं कि डे में हमारे पास O2 का लिबरेशन होगा और नाइट पे CO2 का, तो ये दोनों की समझ जब आप लोग को होगी तब वो अंडरस्टैंडिंग बहुत तगड़ी बैठेगी। अब यहां पर आइए, एक छोटा सा मैंने यहां पर ये <clears throat> diagram लाया है, यहां पर सिर्फ कंपैरेटिवली समझाने के लिए है भैया, और बिल्कुल नहीं। देखो ध्यान से, ये जो क्लोरोप्लास्ट है ये सिर्फ प्लांट सेल्स में अवेलेबल है, एनिमल सेल्स में अवेलेबल नहीं है। पर ये जो आपका माइटोकॉन्ड्रिया है ये एनिमल सेल में भी अवेलेबल है और प्लांट सेल में भी अवेलेबल है। ये क्यों बताया है मैंने? इसलिए क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया के वजह से होता है सेलुलर respiration, जो एक प्लांट बॉडी में भी होता है, एनिमल बॉडी में भी होता है। लेकिन ये जो क्लोरोप्लास्ट है सिर्फ प्लांट सेल में होता है, इसीलिए photosynthesis सिर्फ और सिर्फ प्लांट ही कर सकते हैं, ये कभी भी कोई एनिमल नहीं कर सकता है। अंडरस्टूड? ये क्लैरिटी मेरे को आपको लानी सबसे पहले कि भैया प्लांट्स और एनिमल्स में प्लांट्स को ही क्यों पढ़ा जाता है, क्यों बोलते हैं कि उनके बॉडी में कभी O2 निकल रहा है कभी CO2, क्योंकि आपको समझना पड़ेगा कि उनके पास दो अलग-अलग कंपोनेंट हैं, ये दोनों अलग-अलग कंपोनेंट आपके दोनों अलग-अलग काम करवाते हैं। अब दोनों अलग-अलग काम होते हैं तो उसके वजह से रात दिन में कुछ और प्रोडक्ट और रात में कुछ और प्रोडक्ट आने के चांसेस तो बनते हैं। थ्योरेटिकली हमको ये क्लियर हो गया कि हमारे दो दो प्रोडक्ट बनते हैं। अब उसमें क्या डिफरेंस आता है, सुबह को O2 क्यों, रात को CO2 क्यों, समझो ध्यान से देखो, एकदम ध्यान से देखोगे सारे के साथ समझ में आ जाएगा। दिन के टाइम, टाइम पे बच्चों photosynthesis होता है, Respiration का प्रोसेस भी होता है। दिन के टाइम पे दोनों प्रोसेस हो रहे हैं। अब जब दोनों प्रोसेस हो रहे हैं तो वहाँ पर दोनों का प्रोडक्शन हो रहा है, ऑक्सीजन का भी और carbon dioxide का भी। दोनों बन भी रहे हैं और यूज भी हो रहे हैं, बन भी हो रहे हैं और यूज भी हो रहे हैं। देखो ध्यान से, आपने क्या देखा था, CO2 H2O से बनता है C6H12O6 और O2। यही अब आपका ये वाला काम करेगा, ये photosynthesis और ये हो गया आपका respiration. सुबह के टाइम पे दोनों काम हो रहे हैं मजे से, तो O2 बनेगा, यूज होगा, ये बनेगा, यूज होगा, ये दोनों के दोनों चलते चले जा रहे हैं। पर कंपैरेटिव नोट पे आपका ये वाला प्रोसेस जो है वो ज्यादा हो रहा है, तो O2 का प्रोडक्शन क्या हो जाएगा आपका ज्यादा। जब O2 का प्रोडक्शन ज्यादा हो जाएगा तो उसका यहां से लिबरेशन होना भी सही बात है, क्योंकि ज्यादा बन रहा है। ऐसा नहीं है कि CO2 liberate नहीं हो रहा है, उस टाइम पर भी हो रहा है, पर कंपेयर करेंगे तो maximum CO2 is used up for the process of photosynthesis, इसीलिए यहां पर लिबरेट कौन हो रहा है, ऑक्सीजन। अब आते हैं रात के टाइम पे। जैसे ही रात का टाइम आता है बच्चों, तब उस पॉइंट पे photosynthesis क्या हो जाता है, शट मतलब ऐसे बंद नहीं, थोड़ा बहुत हो रहा है, थोड़ा बहुत हो रहा है तो ठीक सी बात है। अब रात में क्या नहीं हो रहा है आपका photosynthesis. रात में क्या हो रहा है भैया आप लोगों का, जब respiration बहुत हो रहा है तो कंपैरेटिव नोट पे कौन सी गैस का प्रोडक्शन ज्यादा हो रहा होगा प्लांट में? अब जो जिसके पास रहेगा वही तो देगा, तो इसके पास CO2 ज्यादा है, तो CO2 का लिबरेशन होता है। क्या ये सच बात है कि सुबह O2 रात में CO2? Yes. अब इस पूरे वीडियो का जो बनाने का मेरा पॉइंट था वो आप लोग के सामने पुटअप करते हैं। क्या हम रात में प्लांट्स के नीचे नहीं सो सकते? ऐसी कोई बात नहीं है, आप बिंदास हो सकते हैं। एक प्लांट से लिबरेट किया हुआ carbon dioxide का अमाउंट इतना ज्यादा नहीं होता कि वो आपको सफोकेट कर सके। पर हाँ, डेंस फॉरेस्ट में अगर आप लोग कभी सो रहे हैं तो it might lead to some problems but not on a big scale. उसके साथ साथ आपको अगर कभी आप डेंस फॉरेस्ट में सो रहे हैं या खुले मैदान में सो रहे हैं तो इसके वजह से आपको दिक्कत नहीं होगी, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल डेंस फॉरेस्ट में सोते हो तो डेंस फॉरेस्ट ही वो जगह है फिलहाल इस प्लानिट में जहाँ ह्यूमंस को छोड़कर बाकी सभी एनिमल्स अपने मजे से रहते हैं। तो क्या हो सकता है कि शायद तक वो आपको आके परेशान कर दे, कोई आपको मार वार काट के चला जाए, ऐसा भी पॉसिबल है। तो वो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स होंगे, पर आपको कोई फेटल इंजरी वगैरह नहीं होगी, कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा because of this.
तो ये कहना कि रात में पेड़ों के नीचे मत सो गलत है, आप आराम से सो सकते हैं, इनसे प्रॉब्लम नहीं होगी, कुछ और प्रॉब्लम हो जाएगी। अगर आप लोग को मेरा ये पढ़ाया समझाया हुआ अच्छा लगा हो तो please like, comment and share. I try my best कि मैं यूट्यूब में और अलग प्लेटफॉर्म पर आकर आप सभी को अपनी जो थोड़ी बहुत समझ है, नॉलेज है, शेयर करूं। अच्छा लग रहा है तो ज़रूर बताएं, नहीं अच्छा लग रहा है तो भी बताएं। Thank you so much, enjoy.